हेलो गाइस, आज का जो टॉपिक है जिसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं, ये टॉपिक इतना इंटरेस्टिंग है क्योंकि किसी भी सीए या किसी भी जीएसटी प्रैक्टिशनर या किसी भी जीएसटी एक्सपर्ट से आप अगर ये सवाल पूछेंगे तो वो एक बार के लिए तो कंफ्यूज होगा ही होगा, क्योंकि हम बात करने वाले हैं कि होटल रूम्स की बुकिंग पे क्रेडिट को लेके क्या इश्यूज हैं, क्या input tax credit hotel rooms की बुकिंग पे मिलता है, कब मिलता है, कब नहीं मिलता है, उसके बारे में हमें पूरी बात करनी है। So the topic for today is ITC on hotel accommodation services. सबसे पहला सवाल जो है वो यही आता है, क्या होटल अकोमोडेशन पे हम लोग आईटीसी ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं? तो मैं आपका इसका आंसर बहुत सिंपल है, ऑफकोर्स होटल अकोमोडेशन पे क्रेडिट अलाउड है, क्योंकि सेक्शन 17 सबसेक्शन 5 जो कि ब्लॉक्ड क्रेडिट की बात करता है, उसने कहीं भी होटल अकोमोडेशन को कवर नहीं किया है। उसने फूड और बेवरेजेस जरूर कवर किया है, पर 17 सबसेक्शन 5 ये नहीं बोलता है कि आप होटल अकोमोडेशन पे आईटीसी नहीं ले सकते। तो अगर आपका एम्प्लॉय किसी होटल में जाके रुकता है, आप बिजनेस पर्पस के लिए कोई भी होटल की बुकिंग कराते हैं, तो ऑफकोर्स आप उसकी क्रेडिट ले सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट बात है जो हमें ध्यान रखनी है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात ये है कि क्या उसका प्लेस ऑफ सप्लाई होगा। क्यों प्लेस ऑफ सप्लाई इंपॉर्टेंट है, आपको कुछ देर में बात समझ में आ जाएगी। As per section number 12 of IGST act, place of supply जो होता है वो होता है जहां पे होटल लोकेटेड है। तो अगर मेरा होटल राजस्थान में लोकेटेड है तो मेरे होटल की जो सर्विस है उसकी प्लेस ऑफ सप्लाई राजस्थान मान ली जाएगी। अगर सप्लाई, अ, होटल महाराष्ट्र में लोकेटेड है तो आपकी जो सर्विस की प्लेस ऑफ सप्लाई वो महाराष्ट्र मान ली जाएगी, मतलब जहां पे भी होटल लोकेटेड है वो प्लेस ऑफ सप्लाई मान ली जाती है। तो अब क्वेश्चन क्या अराइज होता है, क्या होटल को लेके आईटीसी मिलेगा? ऑफ कोर्स मिलेगा, क्योंकि 17 सबसेक्शन 5 में ब्लॉक नहीं है। क्रेडिट के लिए जब बिल बनेगा तो प्लेस ऑफ सप्लाई क्या मानी जाएगी? सर प्लेस ऑफ सप्लाई वो जगह मानी जाएगी जहां पे आपका होटल लोकेटेड है। तो फिर प्रॉब्लम कहाँ है? प्रॉब्लम अब स्टार्ट होती है। पहला केस देखते हैं जिसमें आई थिंक कोई प्रॉब्लम नहीं है, और वो है केस नंबर फर्स्ट। ये क्या बोलता है, अगर आपका होटल है राजस्थान में और आप भी रजिस्टर्ड राजस्थान में हो, तो जब आप होटल में किसी बिजनेस मीटिंग के लिए आपने होटल बुक करवाया या आपने अपने एम्प्लॉयज़ को किसी बिजनेस मीटिंग के लिए भेजा और वहाँ पे आपने होटल की बुकिंग की है, आपने वहाँ पे अपना जीएसटी नंबर फर्निश किया है, तो क्या आपको उसकी आईटीसी मिलेगी? जी हाँ। होटल वाला प्लेस ऑफ सप्लाई राजस्थान का होटल है तो राजस्थान ही प्लेस ऑफ सप्लाई हो जाएगा, तो वो इनवॉइस बनाएगा सीजीएसटी और एसजीएसटी राजस्थान का। आप भी राजस्थान में रजिस्टर्ड हैं तो आप भी क्रेडिट लेंगे सीजीएसटी और एसजीएसटी राजस्थान की, तो ऑफकोर्स आपको इसकी क्रेडिट मिलेगी। तो सर प्रॉब्लम कहाँ है? प्रॉब्लम आती है केस नंबर सेकंड में। प्रॉब्लम यह है कि आपका जो होटल है वो है राजस्थान में और आप रजिस्टर्ड हैं महाराष्ट्र में, आपका बिजनेस जो है वो रजिस्टर्ड है महाराष्ट्र में। अब होटल वाला प्लेस ऑफ सप्लाई तो राजस्थान ही मानेगा, तो वो लोकल सप्लाई मान के लगाएगा सीजीएसटी और एसजीएसटी, जबकि आपको क्रेडिट लेनी है महाराष्ट्र में। अब एसजीएसटी और सीजीएसटी कहाँ का चार्ज किया है होटल वाले ने? राजस्थान का। और आप कहाँ का आगे टैक्स भरने वाले हो? सर महाराष्ट्र का। आप रजिस्टर्ड कहाँ पे हो? महाराष्ट्र में। तो आप क्रेडिट कहाँ पे आके लोगे? महाराष्ट्र में नहीं ले सकते।
दूसरे स्टेट के लोकल टैक्स की क्रेडिट आप अपने स्टेट में नहीं ले सकते। होटल वाला आईजीएसटी चार्ज करता तो ही आप उसकी क्रेडिट ले सकते थे, पर होटल वाला आईजीएसटी चार्ज क्यों करेगा? क्योंकि सेक्शन 12 तो बोलता है कि उसको तो उसी की प्लेस को सप्लाई मानना है, क्योंकि सर्विसेज तो वहीं कंज्यूम हो गई। तो as per section 12 of IGST आपका प्लेस ऑफ सप्लाई तो राजस्थान हो गया और आपको क्रेडिट चाहिए साहब महाराष्ट्र के अंदर, तो क्या है अलाउ होगी? बिल्कुल भी नहीं होगी। आप इसकी क्रेडिट महाराष्ट्र के अंदर नहीं ले पाओगे। तो बोलने को तो ये सही है कि आप आईटीसी होटल अकोमोडेशन पे ले सकते हो, लेकिन सिर्फ तब ले पाओगे जब आपका होटल जिस स्टेट में है आपका भी वहीं पे रजिस्टर्ड प्लेस ऑफ बिजनेस है, तो ही आप होटल की आईटीसी ले पाओगे। अगर आप रजिस्टर्ड प्लेस ऑफ बिजनेस दूसरे स्टेट में रखते हैं और आप जहां पे बुकिंग करवा रहे हैं वो होटल दूसरे स्टेट में है, तो क्या उसकी क्रेडिट मिलेगी? जी नहीं मिलेगी। क्या ऐसा हो सकता है होटल वाला आईजीएसटी चार्ज कर दे? जी नहीं, होटल वाला आईजीएसटी चार्ज नहीं करेगा, क्योंकि लीगली उसे सीजीएसटी और एसजीएसटी ही चार्ज करना है। इसको लेके इवन एडवांस रूलिंग का प्रोविजन भी आ चुका है। मैं आपको बता दूं एआर की एक रूलिंग भी आ चुकी है, स्टॉर्म कम्युनिकेशन प्राइवेट लिमिटेड, वो रूलिंग भी यही बात बोलती है कि सेम स्टेट में अगर होटल बुकिंग किया है जहां पे आपका रजिस्टर्ड प्लेस ऑफ बिजनेस है तो तो आप क्रेडिट ले लेंगे, लेकिन अगर आपका प्लेस ऑफ बिजनेस दूसरे स्टेट में है तो आप दूसरे स्टेट में उसकी क्रेडिट नहीं ले पाएंगे, क्योंकि होटल वाले ने लोकल टैक्स सीजीएसटी और एसजीएसटी चार्ज किया है। क्या ये सही है? लॉजिकली देखा जाए तो लॉफुली तो ये सही है, लेकिन क्या ये, अ, अ, लॉजिकली सही है? I don't think so. अगर सरकार आईटीसी होटल पे देना चाहती है तो सरकार को फिर प्लेस ऑफ सप्लाई के रूल्स में चेंज करना चाहिए। यहाँ पे होटल की लोकेशन को प्लेस ऑफ सप्लाई मानने की जगह रिसीवर के स्टेट को प्लेस ऑफ सप्लाई मानना चाहिए। अभी तक ऐसा नहीं हो रहा है, पर ऐसा होता है तो फिर आईटीसी सीमलेसली दूसरे स्टेट में भी इजीली ली जा सकेगी। Thank you so much.